नमस्कार दोस्तों, आज हम पायल और चूड़े साफ़ करेंगे। ये चांदी के जेवर हैं और इनको साफ़ करने के लिए मैंने यहाँ पे कॉलगेट पाउडर लिया है। आप कॉलगेट पेस्ट भी ले सकते हैं, वैसे पाउडर ज़्यादा बेहतरीन होता है। और ये इस तरीके से हम इसमें अच्छे से निकाल लेंगे एक से डेढ़ चम्मच और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसका गाढ़ा सा पेस्ट बना लेंगे। अगर आपका पेस्ट, मेरा ये पेस्ट यहाँ पे हल्का सा पतला हो गया है तो मैं इसमें थोड़ा सा पाउडर और मिक्स कर लूँगी। अगर आपका पतला हो जाए तो पेस्ट में ला सकते हैं। और इनको अच्छे से हम लगा देंगे पायलों पे, चूड़ों पे और लगाने के बाद इसे हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे। अच्छे से लगाना है हमें, अंदर से भर जाए और दोनों तरफ़ से लगा लेंगे। और ध्यान रहे कि हमारा कोई हिस्सा इसका छूटना नहीं चाहिए, क्योंकि हमें इसका अभी मसाज नहीं करना है, इसको हमें सिर्फ़ लगा के रख देना है एक एक से करके। ये देख सकते हैं आप, मैंने एक पायल पे अच्छे से लगा लिया है। इसी प्रकार से हम इसके पीछे की भी साइड पे धीरे धीरे लगाएँगे। ये बिल्कुल ऐसे पायल हो जाती हैं जैसे हम बाज़ार से नई खरीद के लेके आए उसी दिन। और इस तरीके से मैंने इस दूसरी पायल में भी लगा दिया है और चूड़ों पे भी लगा दिया है। अब इन सबको आप देख सकते हैं कि हमारे पेस्ट का भी कलर कैसा पाउडर का बदलता जा रहा है, सिल्वर सिल्वर हो रहा है जो गंदा गंदा सा। ऐसे ही करके हम दोनों को अच्छे से रख देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए। ज़्यादा भी टाइम हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। ये अब हमारे पायल को दस से पंद्रह मिनट हो गए। अब हम इसको इस तरीके से रगड़ के करेंगे, रगड़ेंगे अच्छे से। तो देखो ये पेस्ट का जो कलर था पूरा अच्छे से छूट के आ रहा है और ज़्यादा काला काला कुछ निकल रहा है हाथों में से। इस तरीके से हम अपने पायलों को अच्छे से हमने रगड़ा। अगर आप इनको पैक करके रखना चाहते हैं तो आप इनको धोएँ नहीं, इसी तरीके से रहेंगे तो इनकी शाइनिंग आप जब भी उठाएँगे निकालेंगे तो बिल्कुल नहीं निकलेंगी। अगर यूज़ करना चाहते हैं तो इनको अच्छे से धो लें, क्योंकि वरना हमारे पैर पर थोड़ा काला काला या वाइट वाइट पाउडर सा लग के रह जाएगा। और देख सकते हैं आप बिल्कुल चमक गई हैं। इसी तरीके से हम अपने चूड़े भी धो लेंगे और इनको अच्छे से पोंछ के आप देखें कि कलर एकदम क्या फर्स्ट क्लास आए, जैसे हम ज्वेलर से लेकर आए। और इसी प्रकार से हम अपने बाकी की भी जेवर कर सकते हैं साफ। चांदी के बर्तन हों, चांदी के हमारे भगवान हों, तो हम वो सब भी इसी प्रकार से साफ़ कर लेंगे। तो आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप देख सकते हैं एकदम न्यू पायल।